हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे दोस्तों बाजार के ऊपर। तो दोस्तों आज बाजार लगातार हमको जो गिरावट है वो अभी भी कंटिन्यू करता हुआ दिखा। करीबन 140 अंक से ज़्यादा दोस्तों आज Nifty में हमको फॉल देखने को मिला है। करीबन 0.62% आज Nifty गिरा है। अगर आप पिछले पाँच दिनों में देखेंगे तो Nifty में लगातार आप क्या देख रहे हैं, एक चीज़ देख रहे हैं जो है गिरावट। ऐसा लगता है कि देखिए गिरावट जो है वो खत्म हो गई जब हमको रिकवरी नजर आती है, जैसे कि एक बार यहाँ रिकवरी आई, दूसरी बार यहाँ आई, तीसरी बार करीबन यहाँ आई। बट बाज़ार लगातार ऐसा लग रहा है कि दोस्तों जो अपना इंपॉर्टेंट रेंज है उसको लगातार दोस्तों बाज़ार ब्रेक करता जा रहा है और लगातार हमको गिरावट दिखाता जा रहा है, बात हमको साफ नज़र आ रही है। देखिए आज कहाँ कहाँ पर गिरावट हमको जो देखने को मिली वो नो डाउट क्या साइन दे रहे वो तो हम बात करेंगे, पर जैसा मैंने कहा बाजार में दोस्तों थोड़ा सा अभी सेलिंग प्रेशर हावी होता हुआ दिख रहा है, बट साफ है। करीबन दोस्तों Sensex का हाई है 75 124 का और अभी 73 511 पर ट्रेड कर रहा है। Sensex भी पिछले पाँच दिनों में क्लोज टू टू परसेंट का फॉल दिखा चुका है और पिछले एक महीने में दोस्तों अगर आप Sensex को देखेंगे तो 1.65% नीचे दिखता है। ये बात साफ है दोस्तों कि एक सपोर्ट है करीबन 72 488 या फिर आप 72 500 का कह सकते हैं, जहाँ पे अगर दोस्तों सपोर्ट बाजार ने तोड़ा तो फिर गिरावट हमको और बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। इसके बारे में और आगे बात करेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या निकल कर आता है कि बाजार गिर क्यों रहा है, कुछ रीजंस क्या है वो आपको समझाता हूँ। सबसे पहला रीज़न क्या है, एफ I S की सेलिंग। देखिए इंपॉर्टेंट क्या होता है ना कि कितना फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स खरीद रहे हैं और कितना बेच रहे हैं, ये भी बाजार की तेज़ी और गिरावट में अपना बड़ा योगदान रखता है। क्यों? क्योंकि देखिए एफ I S के खरीदने का मतलब ये है कि डेफिनेटली एफ I S को भरोसा है बाजार के ऊपर और इसलिए दोस्तों खरीदारी कर रहे हैं। बट एफ I S जब बेचते हैं तो नो डाउट देखिए एक सेंटिमेंट ये क्रिएट होता है कि एफ I S को थोड़ा सा अभी डर है, इसलिए जो है वो बिकवाली हमको लगातार देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं एफ I S का डेटा है, छः मई को एफ I S ने two one six nine crore की बिकवाली करी, तीन मई को two three nine two crore की बिकवाली करी, फिर नौ सौ चौंसठ करोड़ की बिकवाली करी। उससे पहले खरीदारी आई थी करीबन एक हज़ार करोड़ की ऑन थर्टी अप्रैल, ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को खरीदारी आई। लेकिन उससे पहले भी जो आपको डेटा देखने को मिलेगा वो सिर्फ ये है कि बड़ी बड़ी सेलिंग। ज़रूर देखिए डी I सामने बाय करने की कोशिश करते हैं, बट आपको समझना पड़ेगा कि एफ I S का जब बिकवाली का डेटा निकल कर आता है तो अपने आप में वो बड़ा होता है और डी I S के डेटा से फिर कुछ हो नहीं पाता है। और इसलिए दोस्तों बाजार जो है वो ये सोच रहा है कि एफ I S क्यों बेच रहे हैं, इसके पीछे का एक रीज़न क्या है, नो डाउट इलेक्शंस। देखिए एफ I S ज़्यादातर सेफ प्ले करने में विचार रखते हैं, जब तक कोई भी हम कह सकते हैं प्रॉब्लम्स उसको अगर अवॉइड कर सकते हैं तो वो अवॉइड करेंगे। उनको कोई दिक्कत नहीं है कि जब इलेक्शन के बाद बाजार चलेगा तो फिर वो खरीदारी करने आ जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं उनके लिए। बट उनको जो पैनिक है बाजार में क्रिएट मचता है उससे बचने की वो पूरी कोशिश करते हैं। इसलिए वो चाहते क्या है कि जब इलेक्शंस के रिजल्ट आ जाए उसके बाद जाकर वो खरीदारी करना चालू करेंगे। और इसलिए दोस्तों सेकंड जो सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न निकल कर आता है, इलेक्शंस के रिजल्ट से पहले बाजार में इस प्रकार की गिरावट आती रहती है। देखिए यहाँ पर अनदर फैक्टर जो है वो क्या है कि मार्केट मान के चल रहा है कि देखिए एनडीए वापस से पावर में आएगा, बट जो लो टर्न आउट, जो low turn out voting ratio है या फिर आप परसेंटेज कह सकते हैं, वो एक कॉशननेस क्रिएट करता है। अब इसका मतलब क्या है, देखिए जो 2014 और 2019 का इलेक्शन हुआ उसके अंदर जो वोटिंग टर्न आउट था, मतलब वोटिंग टर्न आउट मतलब कितने लोग बाहर आकर वोट दिया, वो बहुत अच्छा था। वो ये दिखाता था कि डेफिनेटली वोटर्स के बीच में ये है कि हाँ इस सरकार को लेकर आना है। उनके अंदर जो कह सकते हैं उत्साह काफ़ी ज़्यादा था। बट जो 2024 के इलेक्शंस हो रहे हैं, जो इस बार के इलेक्शंस हो रहे हैं, उसके अंदर वो उत्साह मिसिंग है। इसीलिए टर्न आउट जो है वो वोटिंग वोटिंग का वो काफ़ी लो है। यही अपने आप में देखिए काफ़ी नहीं कहूँगा बट हाँ लो ज़रूर है। मतलब ये है कि 2014 2019 के बेंचमार्क को वो क्रॉस नहीं कर पा रहा है। इसीलिए यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स है वो भी ये मान के चल रहे हैं कि जो मोस्ट सिग्निफिकेंट फैक्टर है जो मान के चल रहे हैं वो है low turnout in the election so far. ये दोस्तों साफ साफ कहा गया। उन्होंने ये भी कहा, one view is that definite and smooth victory of the ruling dispensation is a hit is a bit uncertain now. मतलब ये कुछ तो ये मान के चल रहे हैं कि जो एक स्मूथ विक्ट्री हो सकती थी या फिर हम जो मान के चल रहे थे चार से पाँच महीने पहले, हो सकता है कि ऐसा ना हो। तो ये क्वेश्चन भी है कि देखिए अगर बीजेपी या फिर एनडीए की विक्ट्री होती है तो कितने मार्जिन से होती है, मतलब क्या उनको पूर्ण बहुमत जो हम कहते हैं, क्या मेजोरिटी की गवर्नमेंट बनेगी 272, क्या 300 सीट भी आ सकती है या फिर इससे नीचे भी रह जाए, ये भी एक बाजार में थॉट चल रहा है। अब ये बात ध्यान रखिए, स्पेकुलेशंस तो लगेंगे ही लगेंगे, जब तक इलेक्शन खत्म नहीं होते तब तक स्पेकुलेशंस लगेंगे। तो इसका ना आप कुछ कर सकते हैं ना मैं कुछ कर सकता हूँ। ये एक स्पेकुलेशन नो डाउट देखिए थोड़ा सा बाजार इसको क्यों ज़्यादा देखेगा, बिकॉज ये आपको समझना पड़ेगा कि हो सकता है कि देखिए हम इसको बहुत ज़्यादा ओवर रीड कर रहे हो, बट हो सकता है कि हम सही भी रीड कर रहे हो। ये बात ध्यान रखिए, ये सब कब फाइनल होगा, चार जुलाई को, सॉरी चार जून को। जब चार जून को नतीजे आ जाएंगे तब हमको पता चलेगा कि हाँ भाई कौन सही था कौन गलत था, ये सब उस दिन पता चल जाएगा। बट बाजार के लिए ये भी एक बड़ा फैक्टर है। तीसरा फैक्टर आता है प्रीमियम वैल्यूएशंस। अभी मान के चलते हैं मोतीलाल ओसवाल की बाजार जो है वो थोड़ा सा हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। ट्वेल्व मंथ के फॉरवर्ड जो पीई है वो ऑलमोस्ट 19.3 टाइम्स है at a five percent discount to its long own period average, वो मान के चलते हैं। बट उनका मानना है कि जो हिस्टोरिकल एवरेज है उससे थोड़ा सा आगे है। कोटक इंस्टीट्यूशन ने भी ऑब्जर्व किया कि जो इंडियन मार्केट है वो continue to trade at expensive levels relative to history and bond yields. तो कुछ ब्रोकरेज का मानना है कि बाजार के वैल्यूएशंस काफ़ी हाई हो चुकी है, प्रीमियम हो चुकी है। तो अगर देखिए वैल्यूएशंस प्रीमियम हो चुकी है तो इरिस्पेक्टिव ऑफ द इलेक्शंस बाजार को तो गिरना ही है, राइट। क्योंकि अगर वैल्यूएशन बाजार के ऊपर है, हाई है, तो फिर तो गिरावट हमको देखने को मिलेगी। बट ये बात ध्यान रखिए, मतलब अभी हमको वेट करना है जिस तरीके के नंबर्स आ रहे हैं। नंबर्स अगर देखा जाए तो देखिए मोटा मोटी मिक्स है, किस कंपनीज के नंबर्स काफ़ी अच्छे आ रहे हैं तो कुछ कंपनीज के नंबर्स काफ़ी ख़राब आ रहे हैं। ये नहीं है कि हाँ वैल्यूएशंस वो बहुत ज़्यादा जस्टिफाई कर रहे हैं, बिकॉज जो बड़ी कंपनीज उनके नंबर्स उतने ज़्यादा उत्साहित नहीं आए, वो भी अपने आप में एक बड़ा फैक्टर है जो मेरे हिसाब से दिख रहा है। इसलिए जो चौथा फैक्टर है वो है unimpressive Q four earnings. Because मान के चला है देखिए जो क्यू फोर अर्निंग्स है वो मिक्सड है, अनइम्प्रेसिव है। कोटक ने ये कहा है कि जो Q four F Y twenty four का सीजन चल रहा है और जब नंबर्स निकल कर आ रहे हैं, has hardly provided any positive surprise with earnings in line with expectations. मतलब यही है कि एक्सपेक्टेशंस के या तो आसपास आ रहे हैं या तो इन लाइन आ रहे हैं या तो थोड़ा बहुत नीचे भी आ रहे हैं। तो ये दिखाता क्या है कि देखिए कोई हमको सरप्राइज देखने को नहीं मिला अर्निंग्स में, कोई ऐसे नंबर्स निकल कर नहीं आए कंपनी के जहाँ पर देखिए वाह क्या ग्रोथ देखने को मिल रही है, ये बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड था।
ऐसा नहीं आ रहा है। ये भी एक फैक्टर है जो मार्केट ज़रूर देख रहा है, इसलिए बाजार में गिरावट देखने को मिल रही है। और आखिरी फैक्टर क्या है, कोई फ्रेश ट्रिगर ही नहीं है। मतलब सब मान के चलते कि जितने पॉजिटिव सेंटिमेंट थे, जितनी चीज़ें होनी थी, जितना सब कुछ होना था, वो सब हो चुका। फेडरल रेट कट नहीं हो रहा है, मतलब फेडरल फेड की तरफ कोई रेट कट की यहाँ पर एंटिसिपेशन ज़्यादा लगाई नहीं जा रही है, हो सकता है कि ईयर एंड तक हो। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है पोस्ट इलेक्शंस, ये भी लैक ऑफ फ्रेश ट्रिगर दिखाता है। इसलिए अभी मार्केट मार्केट में दोस्तों जो गिरावट है वो हमको देखने को मिल रही है, बिकॉज मार्केट में कोई फ्रेश ट्रिगर ही नहीं है, कोई अच्छा ट्रिगर ही नहीं है जिसके कारण बाजार चल पाए। बट मेरे हिसाब से जो एक सबसे बड़ा ट्रिगर है वो है हमारे इंडिया विक्स। देखिए वॉलेटिलिटी इंडेक्स, जिस तरीके से इंडिया विक्स पिछले एक महीने में ऑलमोस्ट पचास परसेंट चल चुका है, ये कुछ ना कुछ तो बातें बयां करता है। ये ज़रूर है दोस्तों, इलेक्शन से पहले इंडिया विक्स में ऐसी तेज़ी आती ही आती है और इंडिया विक्स में इस प्रकार का मूव आता ही आता है, ये माना जाता है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इलेक्शंस 2019 के आसपास थे, उसमें आप देखिए इंडिया विक्स बढ़ गया। फिर आपको मैं दिखाता हूँ फिर 2014 के इलेक्शंस के साथ टाइम, उस समय भी देखिए इंडिया विक्स में आपको अलग सी तेज़ी देखने को मिली। तो ये क्या होता क्या है, इसका मतलब ये है कि दोस्तों इलेक्शंस के टाइम पे इंडिया विक्स में या फिर वॉलेटिलिटी इंडेक्स में आपको तेज़ी देखने को मिलती है और वॉलेटिलिटी बाजार की बढ़ती ही बढ़ती है। तो ये ज़रूर एक हमको सेंटिमेंट जो है वो हमेशा से देखने को मिलता है, तो ज़्यादा इसको भी हम नेगेटिव नहीं ले सकते, ये होता ही होता है, इसमें बहुत बड़ी चौंकने वाली बात नहीं है। बस जो मेरे लिए दोस्तों एक नेगेटिव फैक्टर है या फिर नेगेटिव चीज़ है वो ये है कि हम अमेरिका की तेज़ी में पार्टिसिपेशन नहीं कर रहे। अब क्या हो रहा है ना, अमेरिका के बाजार लगातार बढ़िया कर रहे हैं। पिछले पाँच दिनों में हमारे मार्केट्स को आपने देखा गिरावट दिखाई, अमेरिकन मार्केट्स तीन परसेंट तक चल चुके हैं। जी हाँ, तीन परसेंट। और हमारे मार्केट्स ने क्या दिखाया, बिल्कुल ऑपोजिट। बहुत कम बार होता है दोस्तों जब हम ग्लोबली तेज़ी को भी हम नकार देते हैं, राइट, ये बहुत कम देखने को मिलता है। काफ़ी बार तो ऐसा हुआ है कि ग्लोबली गिरावट हुई लेकिन हम चलें, लेकिन अभी उल्टा हो रहा है कि जहाँ पर ग्लोबली मार्केट्स में कोई दिक्कत नज़र नहीं आ रही है, हमारे मार्केट्स को थोड़ी सी गिरावट दिख रही है और ऑब्वियसली बात है भी आपने देखा है। तो आई थिंक ये सारे फैक्टर्स जो भी प्ले कर रहे हैं, मेरे हिसाब से देखिए मार्केट चार जून तक आपको इसी प्रकार का देखने को मिलेगा। आई थिंक चार जून से पहले भी बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी जब एग्जिट पोल निकल कर आएंगे, बिकॉज एग्जिट पोल मोस्टली मैंने देखा है कि देखिए सही दिखते हैं, कुछ एक दो चैनल्स ऐसे हैं जो ऑर्गेनाइजेशन है जो बिल्कुल सही एग्जिट पोल दिखा देते हैं। तो आई थिंक बाजार उन सब चीज़ों को देखेगा। आई थिंक उसके बाद बाजार अपना जो एक निर्णायक फैसला है कि बाजार को किस डायरेक्शन में जाना है वो हमको पता चल जाएगा। बाकी आप लोग बताइए आपका क्या व्यू है। ज़रूर देखिए जो कंपनीज रिलेटेड टू मार्केट है, इसमें आप रिलायंस को देख सकते हैं, करीबन थर्टी वन रुपीज़ का आज फॉल देखने को मिला। पिछले पाँच दिन में ये चार पाँच परसेंट गिर चुका है। वही बात करता हूँ मैं अडानी ग्रुप की, तो अडानी इंटरप्राइजेस में भी दोस्तों क्या हुआ है, सिचुएशन सेम है, करीबन आज one point two four percent और पिछले पाँच दिन में साढ़े सात परसेंट गिर चुका है, एक महीने में बारह परसेंट गिर चुका है। तो ये कुछ कंपनीज है दोस्तों जिनके ऊपर आपको पता है सीधा इंपैक्ट आएगा अगर इलेक्शन में कुछ इधर उधर हुआ। तो लेट्स सी होता क्या है। बाकी इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपका क्या व्यू है मार्केट को लेकर बताया कमेंट सेक्शन में। Thank you friends for watching this video.